हेलो फ्रेंड्स, मैं आकांक्षा gk विद akanksha में आपका स्वागत करती हूँ। फ्रेंड्स, आज हम भारत की मिट्टियों के बारे में पढ़ेंगे और भारत की मिट्टियाँ, हम जो भी हमारा बेसिक नॉलेज है वो हम मिट्टी के बारे में पढ़ेंगे। इसके बाद उसका अगर हम मिट्टी के बारे में बहुत डिस्क्रिप्टिव पढ़ना चाहते हैं तो आ, मिट्टी के बारे में ही करीब आप 20 से 25 पेज आ, का जो एक पूरा चैप्टर है वो आप पढ़ सकते हैं। लेकिन ये जो वीडियो है मैं इसमें आपके लिए केवल आ, केवल बेसिक बेसिक लेके आई हूँ जो आपको समझना ज़रूरी है, जैसे कि मिट्टी कितने प्रकार की होती है, कहाँ कहाँ पे पाई जाती हैं। हम मैप के थ्रू देखेंगे कि मिट्टी कहाँ पे पाई जाती है। ये जो मैप है मैंने एन बुक से लिया हुआ है और इसमें आपको बहुत आसानी से समझ में आएगा। जो हमारे भारतीय अनुसंधान संस्थान है, मृदा अनुसंधान संस्थान, उन्होंने कितने प्रकार की मिट्टियाँ बताई हैं, तो इन सभी के चीज़ों के बारे में हम आगे पढ़ेंगे। अगर आप पहली बार वीडियो को देख रहे हैं तो पहले सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसके पहले भी मैंने आपके लिए मेंस की एक सीरीज़ चला रही हूँ, आप उसको देखिएगा। It is a very important for you, क्योंकि मेंस के लिए हम आंसर फ्रेमिंग नहीं कर पाते हैं। बहुत से जो बिगनर्स रहते हैं, जो मेंस पहली बार देते हैं, उनको समझ में नहीं आता है कि हमको कैसे लिखना है, तो इसके लिए वो कोर्स लेके आई हूँ, तो आप वो देखिएगा। वो उसकी मैंने प्लेलिस्ट बता दी है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं। <clears throat> देखिए, सबसे पहले तो हम देख लें कि मृदा क्या होती है। तो मृदा, मृदा को हम इंग्लिश में सॉइल बोलते हैं। सॉइल जो है लैटिन शब्द से बना हुआ होता है। क्वेश्चन आ सकता है जो सॉइल है वो किस भाषा का शब्द है, तो ये लैटिन भाषा का शब्द है। अब हम देखते हैं कि मृदा में क्या-क्या होता है, मृदा का संगठन क्या है। तो मृदा में खनिज पदार्थ रहते हैं चार से चार दशमलव पाँच प्रतिशत, ह्यूमस रहता है पाँच से दस प्रतिशत, ह्यूमस में जीवांश होते हैं और कार्बनिक पदार्थ होते हैं। मृदा जल क्या होता है, मृदा जल कितना रहता है मृदा में, तो मृदा में प, प, पानी जो रहता है, जल जो रहता है वो पच्चीस प्रतिशत रहता है और मृदा में वायु रहती है पच्चीस प्रतिशत। ये मृदा के अवयव हैं और सूक्ष्म जीव रहते हैं। मृदा में जो सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं वो कवक और जीवाणु पाए जाते हैं। तो ये हमने पढ़ा मृदा क्या है, मृदा का संगठन, मृदा किन किन से मिलकर बना होता है। हम एक सॉइल प्रोफाइल बनाते हैं, उसमें हम इन चीज़ों को देखते हैं। तो अब हम ये देखिए, ये जो हमारा स्ट्रक्चर है ये मृदा की लेयर है ए बी सी डी। जो सबसे ऊपर, ऊपर की जो मृदा रहती है वो सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है, फिर यहाँ से कम उपजाऊ होती जाती है मृदा जैसे जैसे हम नीचे बढ़ते हैं। तो ये जो लेयर होती है ये इसको हम बोलते हैं ए, इसको हम बोलते हैं बी, इसको हम बोलते हैं सी और इसको हम बोलते हैं डी। तो ये मृदा की लेयर होती है, मृदा की परतें होती हैं। जो ए परत होती है सबसे ज़्यादा उपजाऊ होती है, <clears throat> जो बी परत होती है उससे कम उपजाऊ होती है और सी उससे कम और डी सबसे कम। तो इस प्रकार ये मृदा की लेयर होती है। भारतीय कृषि जो अनुसंधान परिषद ने आठ प्रकार की मृदा की पहचान की है।
देखिए कौन कौन सी मृदा है? जलोढ़ मिट्टी है, काली मिट्टी है, लेटराइट मिट्टी है, लाल मिट्टी है, पीली मिट्टी है, मरुस्थलीय मिट्टी है, पर्वतीय मिट्टी है, क्षारीय मिट्टी है। तो इस प्रकार से ये कुछ मृदा की उन्होंने पहचान की है, इनके बारे में हम अभी आगे मैप में देखेंगे। इसके बाद है कि सबसे ज़्यादा लवणीय क्षेत्र जो पाया जाता है वो कहाँ पाया जाता है? मृदा मृदा का सबसे लवणीय क्षेत्र कहाँ पाया जाता है? तो गुजरात में पाया जाता है। सबसे ज़्यादा अम्लीय मृदा कहाँ पे पाई जाती है? चाय बागान जो होते हैं वहाँ पे सबसे ज़्यादा मृदा पाई जाती है। सबसे ज़्यादा क्षारीय मृदा कहाँ पाई जाती है? तो सबसे ज़्यादा क्षारीय मृदा कहाँ पाई जाती है? उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। और क्षारीय मृदा में सोडियम और पोटेशियम रहते हैं। ये ये एक डायग्राम है पाई चार्ट, इसमें किस प्रकार से हम मृदा को डिवाइड कर सकते हैं। जो जलोढ़ मृदा है भारत में वो तैंतालीस प्रतिशत पाई जाती है, लाल पीली मिट्टी अठारह प्रतिशत पाई जाती है, लेटराइट मिट्टी थ्री पॉइंट सेवन प्रतिशत पाई जाती है। चाय के लिए, कॉफ़ी के लिए लेटराइट मिट्टी बहुत ज़्यादा अच्छी रहती है। काली मिट्टी जो रहती है पाँच प्रतिशत पाई जाती है। ह्यूमस, नाइट्रोजन, फास्फोरस और जो मृदा होती है भारत की, उनमें क्या है कि नाइट्रोजन फास्फोरस की बहुत कमी होती है। हमारे यहाँ की मृदा में ह्यूमस की, नाइट्रोजन की और फास्फोरस की बहुत ज़्यादा कमी होती है। अब हम देखते हैं मैप के थ्रू फ्रेंड। देखिए जैसे कि ये हमारा मैप है ये पूरा। अब ये जो इतना आप, ये जो पार्ट है आप देखते हैं, ये हिमालय पार्ट है। हिमालय पे जो पर्वतीय वन पाए जाते हैं, तो यहाँ की जो मिट्टी होती है वन, पर्वतीय वन बोला जाता है यहाँ पे। तो यहाँ की जो मिट्टी होती है बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है और यहाँ पे वन नहीं होते क्योंकि ये पर्वतीय भाग है, तो पर्वतीय भाग में मिट्टी जो होती है नहीं पाई जाती है। तो इन इतने इस भाग को हम पर्वतीय वन कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा ये ये वाला भाग जो है, ये पीला राजस्थान जहाँ पे है, थार मरुस्थल है। तो यहाँ की जो मिट्टी होती, मरुस्थलीय मिट्टी होती है और यहाँ पे जो मिट्टी, इसको हम बोलते हैं शुष्क, क्योंकि इसमें पानी की कमी होती है। शुष्क मिट्टी में पानी की कमी होती है। जलोढ़ जलोढ़ मिट्टी जो रहती है ये यहाँ पे पाई जाती है गुजरात, यहाँ से राजस्थान के कुछ अंश से, ये ये पूरा जो हिस्सा है उत्तर प्रदेश। जलोढ़ मिट्टी को क्या होता है कि नदी के द्वारा बहा के जो लाई जाती है मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, और ये बहुत ज़्यादा उपजाऊ होती है, यहाँ पे खेती अच्छी होती है। तो यहाँ पे, यहाँ ये पूर्वी क्षेत्र में, यहाँ असम का कुछ हिस्सा, यहाँ पे जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। इसके बाद होती है काली, हमारे मध्य प्रदेश में, और मालवा का जो क्षेत्र होता है, महाराष्ट्र का क्षेत्र होता है, गुजरात के क्षेत्र होता है, यहाँ पे काली मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी जो होती है कपास की खेती के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है। इसके बाद उड़ीसा, पश्चिम बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़, यहाँ के कुछ क्षेत्रों में ये लाल और पीली मिट्टी पाई जाती है। लाल और पीली मिट्टी यहाँ पे पाई जाती है, जहाँ पे खनिज भी का भी बहुत ज़्यादा खनिज भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। इसके बाद यहाँ भी लाल मिट्टी पाई जाती है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, ये क्षेत्र भी लाल मिट्टी का रहता है। इसके बाद ये जो रहता है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा मसाले होते हैं, चाय कॉफ़ी होती है, ये कुछ अंश कर्नाटक का कॉफ़ी का, और यहाँ के कुछ अंश ये और ये असम का, यहाँ पे चाय कॉफ़ी जो होती है, ये जो हिस्सा होता है वहाँ पे आपका लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। तो इस प्रकार से ये कुछ मिट्टी के अंश थे। देखिए यहाँ भी जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। ये पूरा पूर्वी तट जो है, ये पूर्वी पूर्वी तट में भी जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। नदियों यहाँ पे समुद्र हैं, समुद्र के पानी जो बह बह के आते हैं, तो ये जो पूर्वी तट है बहुत कटा फिटा है। तो यहाँ पे जो बह बह के आती है और जो इकट्ठी हो जाती हैं वो जलोढ़ मिट्टी होती है। तो इस प्रकार से ये मिट्टी के प्रकार। तो ऊपर पर्वतीय वन है आपका, ये पर्वतीय वन है, ये पर्वतीय वन है, ये पर्वतीय वन है, इनको पर्वतीय मिट्टी और बोल सकते हैं हम। ये लाल पीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी हमारा ये वाला क्षेत्र, ये वाला क्षेत्र, और यहाँ पे पूर्वी साइड में पाई जाती है। इसके बाद पूर्वी पूर्वी पूरा क्षेत्र, दक्षिणी पूरा क्षेत्र, दक्षिण का पूरा नीचे का क्षेत्र तमिलनाडु वाला, ये उड़ीसा, पश्चिम बंगाल वाला, और पूरब का जो पूरा क्षेत्र है यहाँ पे लाल पीली मिट्टी पाई जाती है। इसके बाद जहाँ पे हम बोलें कि चाय का जो है, चाय का है, तो जहाँ पे ये चाय वाला पोर्शन है, यहाँ पे हमको पता है देखिए असम में ये पाई जाती है, यहाँ पे कुछ क्षेत्र पूर्व का, और ये आपका केरल, गोवा, ये तट ये वाला, और यहाँ यहाँ और कर्नाटक, यहाँ पे जहाँ पे चाय कॉफ़ी पाई जाती है तो वहाँ पे लेटराइट मिट्टी पाई जाती है। लेटराइट मिट्टी चाय कॉफ़ी के लिए आ, हम इसे लेटराइट मिट्टी में ही चाय कॉफ़ी का उत्पादन होता है, उगती है। तो फ्रेंड्स ये मृदा के कुछ प्रकार थे, तो इस प्रकार से आप याद रखिएगा। जैसे ये शुष्क मिट्टी है, यहाँ पे मरुस्थली शुष्क मिट्टी को मरुस्थली मिट्टी बोलते हैं। ये वाला पार्ट पर्वतीय वन है, जलोढ़ मिट्टी है। जलोढ़ मिट्टी देखिए पूरा बीच का पूरा जो हिस्सा है ये आपका गुजरात से लेके ये राजस्थान के बीच से लेके मध्य प्रदेश के कुछ ऊपर का हिस्सा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड से ये हमारा पंजाब, हरियाणा, यहाँ तक ये जो आपका जलोढ़ मिट्टी आ जाएगा। फिर ये लाल पीला मिट्टी आ जाएगा, यहाँ पे ये काली मिट्टी है, यहाँ मध्य प्रदेश की कपास मध्य प्रदेश में पाई जाती है। यहाँ पे कपास की बहुत ज़्यादा अच्छी खेती होती है। इसकी पूरी काली हो जाएगी और फिर ये लाल पीली फिर आ जाएगी, लाल पीली यहाँ पे पाई जाती है, फिर यहाँ पे पाई जाती है, फिर पूरब के हिस्सों में पाई जाती है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा वर्षा होती है और यहाँ पे उत्पादन भी अच्छा होता है। तो सो फ्रेंड्स ये था मेरा आज का लेसन। ऐसे ही मैं और लेसन्स आपके लिए लेके आऊँगी। तब तक के लिए आप मुझे फॉलो करते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। Okay friends, thank you.